किल्ज बॉलीवुड अभिनेता धर्मेंद्र और अभिनेतरी हेमा मालिनी की बेटी ईशा देउल ने बॉलीवुड में एंट्री ली लेकिन वो नाम और फेम हासिल नहीं कर सकी जैसा उनके मम्मी पापा का है और उनके सोतेले भाईयों को भी मिला फुटबॉल में दिल्चस्पी और स्कोल के दिनों में मिडफीडर फुटबॉल टीम की कप्तान वर स्टेट लेवल पर अपने कॉलेज का हैंडबॉल में प्रतिनिदित्व करने के बावजूद ईशा ने अपने एक्ट्रेस बनने के सपने को फॉलो किया ईशा देवल ने साल 2002 में फिल्म कोई मेरे दिल से पूछे से अपने फिल्मी करिया की शुरूआत थी इसके बाद उन्होंने कई दूसरी फिल्मों में भी काम किया लेकिन ना वो नाम मिला और ना फेम आखिरकार, ग्रींगल, हेमा मालिनी की लाडली ने फिल्मों से ब्रेक लेकर शादी का फैसला किया लेकिन क्या आप उनकी लव स्टोरी को जानते हैं, जो पूरी तरह से फिल्मी है धर्मेंद्र और हेमा मालिनी अपने दामाद भरत अक्तानी को खुद धूर कर लेकर नहीं आये थे बलकि भरत को अपने हमसफर का फैसला ईशा देवल ने लिया था दोनों की लव स्टोरी इंट्रस्टेंग और फिल्मी है बिलकुल एक फिल्मी स्टोरी की तरह उन्होंने पहले प्यार किया फिर आपसी अन्बन से उनका रिष्टा तूट गया लेकिन बाद में कुछ इसा हुआ कि फिर से वह अपने प्यार से जा मिली चलिए बताते हैं देवल परिवार की लाडली का असली लव स्टोरी के बारे में इशा और भारत की पहली मुलाकात तब हुई थी जब दोनों 13 साल के थे भारत पहली नजर में ही दिल हार चुके थे दोनों के अक्सर इंटर स्कूल कंपटीशन के दौरान मिलते रहते थे इशा जमनाभाई नर्सी स्कूल में पढ़ती थी और भारत बांधरा के लनस अकादमी स्कूल में एक इंटरव्यू में भारत से जब पूछा गया था कि ईशा में ऐसा क्या खास था कि आप उनके प्यार में पढ़ गए थे तब भारत ने कहा था ईशा हमेशा फ्रेश नजर आती थी और उनमें बहुत ही क्यूटनेस दिखती थी खास बात ये थी कि हम दोनों ही एक दूसरे को पसंद करते थे उन्होंने बताया कि सब कुछ सही तरीके से चल रहा था लेकिन एक दिन मैंने ईशा का प्यार से हाथ पकड़ने की कोशिश कर डाली फिर क्या था इशा को भरत की ये हरकत नागवार गुजरी और वह उनसे नाराज हो गई इशा ने भरत को एक थपड़ भी लगा दिया और कहा था तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरा हाथ पकड़ने की इस घटना के बाद दोनों के रिष्टे में दरार आ गई इशा नाराज हो गई और भरत से बात करना बंद कर दी इशा ने उन बातों को याद करते हुए बताया था कि उस वक्त हम अन्म्याच्योर थे हाला कि इस घटना के बाद दोनों के बीच कई सालों तक बात नहीं हुई लेकिन इसके बावजूद ईशा के लिए भरत का प्यार कभी भी कम नहीं हुआ दस साल तक ईशा और भरत की बातचीत नहीं हुई दशमलब एक शून्य साल तक बात न करने के बावजूद ईशा हमेशा भरत के दिल में कैसे बनी रही इस सवाल के जवाब में भरत ने बताया था कि मैं ईशा के साथ संपर्प में नहीं था, लेकिन हाना के साथ मेरी दोस्ती बनी रही ऐसे में कही न कहीं ईशा से भी मेरा कनेक्शन बना रहा और वह मेरा पहला प्यार जो थी दस साल तक एक दूसरे से दूर रहने के बाद भरत और ईशा फिर से एक दूसरे से अच्चानक ही मिले शायद तक दीर का ये खेल था कि दोनों की मुलाकात कनाड़ा के नियागरा फॉल्स टूरिस्ट प्लेस पर हुई दोनों के मन में प्यार था उस समय भरत ने ईशा से पूछा था कि वो उनका हाथ पकर सकते हैं इसके बाद ईशा ने तुरंध हां कर दिया और फिर कभी अपने पास से भरत को जाने नहीं दिया ईशा ने भरत को अपने परिवार से मिलवाने का फैसला किया इसके बाद ईशा ने पूरी बात अपनी मा हेमा मालिनी से बता दी ईशा ने एक इंटरव्यू में बताया था कि मैंने भारत को घर बुलाया और अपनी मा को कहा ममा उपर आओ मैं तुम्हें कुछ स्पेशल दिखाने जा रही हूँ मा जब मेरे फ्लो उपर आई तो वह इस बात से बिलकुल अंजान थी कि उपर में उन्हें क्या खास चीज दिखाने वाली हूँ वह कुत्तों के साथ खेल रही थी मा जब उपर आई तो वह भारत को देखती रही भारत से मिलते ही मा ने उन्हें पसंद कर लिया भारत को मम्मी से मिलाने के बाद अगली बारी पापा धरमेंदर की थी पीशा ने धरमेंदर से जब भारत को मिलाया तो दोनों करीब एक घंटे तक अकेले ही बात करते रहे दरसर धमेंद्र भरत से बात कर इस बात की तसल्ली कर रहे थे कि क्या वो उनकी बेटी के लिए ठीक है भी या नहीं धरमेंद्र को भरत पसंद आये और वो देवल परिवार के दामाद बन गए